और अब दिल्ली को लेकर क्या गहमा गहमी दिल्ली कॉंग्रिस में क्या कुछ चल रहा है ये ज़रा हम आपको अप्रेट कर दे हर पल बदलता राहूल का मूड अद्यक्षे बने रहने या ना रहने को लेकर बदलता हुआ मूड उनका फिलाल दिख रहा है 72 गंटे पहले ही की थी पद छोड़ने की घुशना CWC से कहा था कि उनका उत्रा दिकारी ढूणा जाए फिर राहूल मान गए कुछ शर्तों के साथ कॉंग्रेस के काम काज में उन्हें पूरी आजादी देने की शर्तों के साथ हो मान चुके हैं इसके बाद आज सुबह फिर बदला राहूल का मूट और एक बार फिर से उन्होंने इस्तीफ़े के पेशकर्श की और फिर से अडगा इस्तीफा देने को लेकर लेकिन शाम होते होते कांग्रेसी के लिए कच्छी खबर एक सुकून वाली खबर आई राहूल द्वारा अगले तीन से चार महीने तक इस्तीफा ना देने की खबर आई आप कांग्रेसी नेता और कारेकरता कर रही है इश्वर से द्वाई गरफर से राहूल का मूट नहीं बदल जाने की दुआ की जा रही है इस बीच ये एहम जानकारी हम आप तक पहुंचा रहे हैं कि तीन से चार महीने तक राहूल गादी ने ये संके दे दिया है कि मैं इस पत्पे बना रहूंगा लेकिन उससे पहले जून की नाराज की थी जो तलखी थी उसमें सीधे दॉर्टन उन्हों यानि दोपहर चड़ते चड़ते ये खबर आ चुकी थी कि कुछ शर्तों के साथ राहूल गादी फिलाल ये जिमदारी संभालने के लिए तयार हो गए हैं एक तो पहली बात ये कि उन शर्तों में क्या-क्या शामिल है और दूसरी ये बात कि तीन से चार महीने का कंडिक्शन उन्होंने क्यों लगाया है रीमा सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहूंगी कि जो हमारे दर्शक है और देखे सब ये दिली में अगर दो ही खबर हैं पहली मंत्री मंडल का चैरा कौन होगा दूसरा राहूल गांदी क्या चाते हैं और कॉंग्रस किस दिशा में जाएगी अब हम बात करते हैं राहूल ग इस हार का जिम्मेदार खुद को बताया पहला दूसरा आपको बताएंगे कि दूसरी बात उन्होंने ये भी कही कि यहां पर मुझे ग्राउंड रियालिटी बताई नहीं गई मैंने डिमॉक्रिक तरीके से सबको फ्री हैंड दिया था चाहे फिर वो प्रत्याशी चैन हो च चाहे फिर वो कैंडिडेट सेलेक्शन के साथ साथ प्रभारी हो फाइलेट प्रोजेक्ट जो राजस्थान के अलावाद पूरे देश बन में गए और अमिठी के साथ साथ उन्होंने खास तोर पर राजस्थान मद्प्रदेश, सत्यसगर्ड, गुजरात ये तमाम राज्य अब जो बाकी CWC के सदस्य उन्होंने एक resolution पास किया था, उस resolution में अगर हम समझें कि Congress का constitution है, उसमें कोई भी policy changes होता है या structure change होता है तो वो CWC उसका फैसला लेती है, लेकिन यहाँ पे पूरी CWC ने अपनी पूरी powers legally राहुल गांधी को दी उस CWC की बैठक में, और कहा कि आप zero से लेकर ऊपर तक, क्योंकि राहुल गांधी के मन में ये भी बात थी कि जब मैं राष्ट्र अध्यक्ष पद्र पर आया, तो कोई संगधन में बड़े बदलाव नहीं हुए, सोनिया गांधी की team ही काम कर रही थी हो, कहीने कहीं राहुल के मन में ये भी बात है, कि मेरी स्पीड के साथ वो मैच नहीं कर पाए, और कहीने कहीं एक व्यक्ति ने ये भी टिपनी की, कि राहुल के कंदे पे बूड़ी कॉंग्रिस का बोज इतना था, कि वो रिजल्ट नहीं दे पाए, अब बात करते हैं कि राहुल गांधी ने ये कहा कि मैं अध्यक्ष नहीं ले सकते, राहुल प्रिंसिपली देश के विपक्ष के नेता हैं, तो उनको कॉंग्रेस का अध्यक्ष, राष्ट्य अध्यक्ष के साथ-साथ विपक्ष के नेता के तोर पे भी एडिसिजन लेना होगा, तो यहाँ पर राहुल गांधी के जो व्यक्ति है, तमाम जो पूरा चैว, और यहाँ झालेना है का अध्यक्ष के लिपक्ष, सैवा आध्यक्ष के साथ-साथ-साथ के साथ-साथ-साथ-साथ-साथ. हैं वो भी मुखरहोके कह रहे हैं कि लाहूल गांधी ही जिम्मदारी संभाले माद्ला वक्त में राहूल गांधी आः आग ski रीमघ के जाहिर तॉर पे तमाम विपक्षंस है वो वह एक जूट होके कह रहा है कि राहूल के अलावा नरिन मोधी को टक कर कोई नहीं दे सकता अगर देश में बीजेपी को वोट मिले तो केवल नरिन मोधी की वज़े से और जो 3.60 वोट परसंटेज बड़ा है कॉंग्रेस का तो वो केवल राहूल गांदी की वज़े से और राहूल गांदी के अलावा कोई विकल्प नहीं और अगर फर्ज कीजे यह भी चरचा हुई कि राहूल गांदी के अलावा किसी और को लाया जाता है तो वो अपना पूरा बैग्राउंड शुरू से तयार करेंगे और इस बीच में बीजेपी को फिर जो है स्पीड मिल जाएगी आड मिल जाएगी और जो है आगे बहतर काम की क्योंकि वो जो नया राश्ट्र अध्यक्ष्ट है वो पहले अपना संगठन के धांचे को ही समाल रहा होगा इसलिए क्ल योगी रहें लोगों ने क्या कुछ कहा ये हमने बात करें लेकिन अदीती एक चर्चा ये भी चल दी है राजस्थान पर फोकस करें कि यहां भी बड़े बदलाव की गुंजाईश है और राहुल गांदी इसके लिए फ्री हैंड है कई रामों की चर्चा भी चलने लगी है तो दिल्ली में राजस्थान को फोकस करते हुए क्या कुछ फैसले हुए हैं वो अज़र आप यहां अपनेट कीजेए देश भर में होगा कॉंग्रिस की पूरी संगठन में चाहे फिर वो क्योंकि राहुल गांदी नाराज है और यह बात सच है कि राहुल गांदी कमलनाथ से भी नाराज है तो राहुल गांदी जोतरादित सिंद्या से भी नाराज है तो अशोग गैलोट से भी नाराज है तो जोहन सिंग, एहमद पतेल और तमाम बड़े दिगजों से यहां पर एके एंटिनी और और भी लोगों से मुलाकात की वहीं अशोग गैलोत नहीं मुलाकात की यह बात सच है कि और कुछ बदलाव देखने को नजर आएंगे और जाहर तोर पे यहां पर अब वो रेस है कि कौन कहां पर पहुंचे लेकिन फिलाल राहूल गांदी से ना शोग गैलोत की मुलाकात हुई ना सचिन पाइलिट की मुलाकात हुई